हेलो एबरिवन मसालेदार मैजिक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ निकीत अत्यागी और आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने जा रही हूँ बिना लैसुन प्याज के पिलकुल हलवाईयों जैसी साधिवया में आप आलू गोवी खाते हैं और द्यान से काटे गोवी आपके बहुत बार कीडे आ जाते हैं तो आपको अच्छे से धोना है मैं बताती हूं आपको किस तरह से करना है तो मैंने यहाँ पर गोवी चस तरह से ohığınट से कर लिया है औ Av liya है मैंने एक बाउल में थोड़ा गुन-गुना सा पानी यानि थोड़ा हलका गरम पानी ले लिया है मैंने और उसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाल कर इन सभी गोवी के पीपो को इसमें एड़ कर दिया है इस तरह से तो सारी गोवी हमने डाल दिये, पानी थोड़ा कम रहा गया है, तो मैं थोड़ा फगरम पानी इसके ऊपर से ओर डाल देती हूँ इस तरह से, और इससे थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही रखेंगे, जितने हमारी गोवी रखी है यहां पर इतने हम आलू भी कट कर लेते हैं, तो मैंने यहां पर चार से पांच आलू कट कर लिए हैं इस तरह से मोटे मोटे पीक्सिस में ही, तो गोवी और आलू हमारे कट हो और यहां मैं टमाटर को इस तरह से गिया कस्में घिसने वाली हूं, आप चाहें तो mixing jar में डाल कर आप इसका paste बना सकते हैं, तो इस तरह से गिसने से क्या होता है कि जो टमाटर का ऊपर घिसकी होता है जो छिलका होता है बो अलग हट जाता है इस तरह से और इसी तरह से हम सभी टमाट्रों को इसमें घीया कस पह गिसकर तयार करेंगे तो इस तरह से घेसने के बाद हमारी टमाट्रों की प्यूरी बनकर तयार हो गयी है जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आप चाहें तो इसे mixing jar में पीश सकते हैं यानि mixing jar में पीश कर आप टमाटरी प्यूरी तियार कर सकते हैं साथ ही हम मैंने यहापर ले ली है यह गोवी इनने निकाल लेते हैं इस तरह से पानी से बाहर और इनने अच्छे से हमें चार से पांच भार दो ले ना है हलाकि हमने नमक के पानी में यह डाल के रखी हुई थी लेकिन उसके बाब जूद भी हमें इसे अच्छे सेबस ठोल लेना है अब मैंने गैस पर रख दी है कड़ाई उसमें तेल गरम कर लिया है तो यहां मैं 600 का तेल ले रही हूँ तो इस तरह से तेल को अच्छे से गरम हो जाने के बाद मैं इसमें डालूँगी हमारी धुली हुई गोवी तो गोवी को थोड़ी दिर पानी से बाहर निकाल के रखना है ताकि इसका जो पानी है वो बिल्कुल निकल जाएगा ऑच्छे से श्टा फॉर्ज गय गोवी को निकाल लेंगे लितार का उल्हिए यहां खर णे टो अलो पानी में और उल्कुलन जाएगा पाना इंच्छे से फॉर्य हो निकल जाएगा तो कि बाद मैंसे से इन्कश घुणता निकल लेंगा जितना पानी है तो अब Уदो हमारे आलू भी fry हो गए हैं तो इने भी निकाल लेंगे इस तरह से आलू को एक तरफ रख देते हैं ताकि इसका एक्स्ट्रा का ओयल निकल जाए और अब जो कड़ाई में हमारा तेल बचा हुआ है यह बहुत ज्यादा है सब्जी बनाने के लिए तो इसमें भी मैं जितना भ उमाज चमची बचार रखा हुआ है तो यहाँ पर गरम ही है तो गरम ओल में डाल देंगे हम यहाँ पर दो तेज पात के पत्ते इस तरह से यह लिया है मैंने यह फोड़ा सा जीरा इसी भी भून लेंगे जीरा भून जाने के बाद अब डालेंगे इसमें हम चौप हुए ह इसमें नमक टाकि हमें टमाटर अच्छे से गल जाएं नमक से टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे तो इस तरह से हमेशे मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम फ्राइ कर लेंगे अब डाल रहे हो इसमें कुछ सूखे मसाले जैसे कि मैंने आदा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है आदा चम्मच धनिया पाऊडर अदा चम्मच लाल मिर्च पाऊडरрем एड़र ये थोड़ा सा से मैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसस तरह से आपने हापे नोटिस किया होगा कि मैंने कोई भी stick एकस३ठा का मफाला एड नहीं किया है मरले प्लल सिम्पल तरीके से ह्म यहाँ पर सब्जी बना रहे हैं जैसे की हलवाई लोग बनाते हैं वो भी इस ही तरह से सब्जी बनाते हैं अगर आपने यहां पर मसाले को अच्छे से नहीं बोना meant to basic यानि कच्छी रह जाते है अप्योने बाद माच्छी में म法चे रहा जाते हैं तो सब्जी में यहां इन्सार भूने के बाद ही इमʃ से छोड़ा दिया है मैं पानी तो मैं इसमें डाल रहे हूँ है यहाँ पर हमारे भुने हुए आलू और गोवी इस तरह से इसे भी बढ़िया करके हमें मिक्स कर लेना है इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसके उपर से मैं डालूंगी यहाँ पर थोड़ा सा पानी यानि एक सब्सक्राइब कर तले में सब्सक्राइब कुछ अयपने भीर खिली खिली हमारी आलु गोवी की सब्जी बनकर त्यार हो गई है बिल्कुल ऐसी जैसी कि हम फादी व्याओं में खाते हैं आपने कभी नोटिस किया होगा भी सब्जी होती है वो बिल्कुल इसी तरह से होती है खिली खिली तो इस तरह से हमारी सब्जी जब बन गई है तब आप पास से खुद देख सकते हैं कितनी बैतरीन हमारी सबजी बनकर यहां पर तयार हुई है तो आप इसे गर्मा गर्म पराथे, रोटी, चाबल जिसके भी साथ आप फाना पसंद करते हैं उसके साथ में गर्मा गर्म सर्व कीजिए और फ्रेंड्स मुझे बताईएगा कि आपको मेरी रेसेपी कैसी लगी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसेपी के साथ तब तक की लिए बाई बाई टेक केर